जैहें दोस्तों स्वागत क्या आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए आपके लिए आपर बहुत वी महत्तुपूर्ण कौशन आंसर हिंदी साहित के तो वीडियो को पूरा बस्ते देखना है अगर आप चैनल पर पहली बार आ हैं तो चैनल को सब्क्राइब करने बेल आइकन दबाएं ओल पर क्लिक करें ताकि ओल वीडियो की जानकारी आप कहां तक पहुंचे ज्यादा ज्यादा वीडियो को सेयर करें और वीडियो को लाइक करना न न भूलें बन लाइनर ये कौशन बहुत वी मात्तुपूर्ण तो कौन सा है ये आपके लिए यहां पर बताना है हिंदी का प्रिथम अभीनीत नाटक जो है जानकी मंगल है ये अभीनीत नाटक हिंदी का प्रिथम और सीतला प्रसाद खात्री जी का ये क्या है अभीनीत नाटक है जानकी मंगल अंगला क्या है प्रसाद का प्रिथम एति आंकी है तो हिंदी की प्रतम एक आंकी यहां पर पूंची है तो आपका सही आंसर है यहां पर एक घूंट एक घूंट जो है हिंदी की प्रतम एक आंकी है और यह प्रसाजी की एक आंकी है अंगला कॉस्चन क्या है तो देखिए आचार रामचान सुकल की पहली स्यद्दान्त एक आलोशिना किर्टी जो है वह काप में रहस्वाद है कौनसा काप में रहस्वाद आपका सही आंसर है अंगला कॉस्चे ने रस पिवेचन को पहली बार मनुव्यज्यानिक आधार प्रदान किया तो किस ने किया यह आपके लिए यहाँ पर बताना है तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है आचार रामचन सुकल आपका सही आंसर है देखिए अंडर्श वेचन को पहली बार मनुव्यज्यानिक आधार प्रदान जो किया था वह आचार रामचन सुकल आपका राइट आंसर होगा अंगला कोस्चन है साधार्णी करन का प्रियोग करता है तो कौन है साधार्णी करन का प्रियोग करता कौन है यह आपसे पूंचा है तो भट नायक आपका यहाँ पर सही आंसर है भट नायक राइट आंसर है बिलकुल सही अंगला कोस्चन है हिंदी में प्रियोग करता है त और हिंदी की परत्याइमकता तरफ सी लख इनु100 मोलिक जीवनी लेखत direct earnings reference 283 की है अंगलेת question है कि हिंद्य हिंदी में पृत्रम रेखाचे टर कौन साई ये आपके लिए बताने हैं नंबर प्रिफम रिपोर्टाज कोँ से लक्ष्मि पुरा लक्ष्मि पुरा है 1938 का शिवदान सेंजि provans जाहन जी का अंग्ला क इसका है हिंदी गदी कावि की पिरिफम रचिना कौन सी है, यह रचिना बताने आपके लिए हिंदी कावि की पिरिफम रचिना जो है साथना है कौन सी है साथना और इसके जो लेखास हैं वहराई कृष्ण अतास हैं अंगला क्वेश्चन है हिंदी साहित का इतिहास का पर्थम व्यवस्तित ग्रंथ कौन सा है हिंदी साहित का इतिहास का पर्थम व्यवस्तित ग्रंथ जो है हिंदी साहित का इतिहास प्रशाद दुवेदी जी का है अंगला कॉस्चन है साहित ते इतिहास का प्रथम माक्षवादी ग्रंतकार कौन है तो 56 का सही आंसर है आपका रामबलास सर्मा आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा खली बोली पद्य का प्रत्ēм प्रियोग करता है तो खली बोली पद्य का प्रत्द का पूंचा है प्रत्द प्रियोग करता कौन है अमीर खुसुरू आपका यहाँ पर राइट आनसर होगा खली बोली की प्रतम गद्रशिना कौन से गद्रशिना पूंचा है आपसे तो चंद चंद बरनन की महिमा गंग कभी की है और प्रतम गद्रशिना है खली बोली की अंगले question है, खळी बोली में साहत्य सवरूप का सर्प्रियोग किया है क्या है, रामपृरसाजर रंजनी ने, योग भासा वसेष्ट में अंगले question क्या है, प्रिथं हिंदी पत्र तो आपका right answer है, ओधन्त मारतंड देखिये यह हिंदी का प्रिथं पत्र है आपसे ओधन्त मातंड आपका right answer है और जो है जो प्रकासित हुआ था यह आपका पत्र है 30 माई 1826 अंगल्य question है सर परथम हिंदी देनेक पत्र कौन सा है सर पर्थम हिंदी देनेक पत्र बताना है सर पर्थम हिंदी देनेक पत्र जो है बहे है समाचार सोधाबर्शन 1856 आपके लिए याद राखना अंगला कॉस्चन हिंदी की पर्थम लगुपत्र का कौन सी है हिंदी की पर्थम लगुपत्र का जो है कौन सी है तो नई पत्ति हिंदी में प्रकासित पिर्थम ग्रंतावली कौन सी है तो भारतेंदु ग्रंतावली आपका यहां पर सही आंसर है भारतेंदु ग्रंतावली राइट आंसर आपका यहां पर है हिंदी के पिर्थम साहित अकादमी पुरुषकार कौन है यह आपके लिए बताना है तो बहें मा माकनलाल चतुरवेदी को कब मिला था अगर पूंचे जाए 1955 में कब 1955 में कौन सी रचिना के लिए हिमतरंगनी के लिए अंगला कॉस्चन क्या है ग्यानपीट पुरुषकार से सम्वाने प्रिथम हिंदी साहतिकार पंत हैं तो इनकी कौन सी रचिना को दिया गया था ए पूंचे लिए महिला में बताना है तो इनको कब मिला था इनको 1982 में अंगले question है ब्यास सम्मान बताना है तो ब्यास सम्मान जो है ब्यास सम्मान के बारे में देखिए यहाँ पर ब्यास सम्मान पिर्थम ब्यास सम्मान मिला था किसको मिला था पिर्थम ब्यास सम्मान तो भारत के भासा परिवार और हिंदी डाक्टर रामबला सर्माजी को मिला था और कम मिला था हुँ, 1991 तो यह आपको याद रखना है अन्ला कॉस्चिन है, क्या है अन्ला कॉस्चिन की पिरफ़म 26 हिंदी संविलन कब हुआ था, और दिख़िये यह जो हुआ था, कहा पर हुआ था यह भी पताएं, तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर कि यह जो हुआ था प्रतम हिंदी विश्व सम्मीलन यह नांगपुर में हुआ था कब हुआ था तो 1975 में हुआ था अंगला कॉस्चन है M.A. हिंदी का सर प्रतम सिक्षन प्रारम हुआ तो कहां से हुआ तो आपका राइट आंसर है M.A. हिंदी का सर प्रतम सिक्षन प्रारम हुआ कासी हिंदू विश्विद्यालाय में कब हुआ 1921 में अंगला कॉस्चिन क्या पूँचा गया है अंगला कॉस्चिन यहाँ पर पूँचा गया है आप से यहाँ पर देखे कि कासी हिंदू विश्विद्यालाय के प्रिथाम हिंदी विभाग अध्यक्ष से यह तो कौन थे तो आपके लिए यहाँ पर बताना है तो स्याम सुन्दरदास आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा अंगला कॉस्टेंट के आप पूंचे गया है तो देखी कॉस्टें नमबर आपका 71 है यहाँ पर साहत अकादमी का प्रिथम अध्यक्ष कौन थे तो साहत अकादमी के प्रिथम अध्यक्ष बताना 71 का राइट आंसर बताना है पंड़त जवाहलाल निहरू आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा पंड़त जवाहलाल निहरू, हिंदी साहित परिशत का प्रिथम अध्यक्षे, तो हिंदी साहित परिशत के प्रिथम अध्यक्ष आप के लिए बताना है, तो पुरसुत्तमदाश टंडन आपका राइट आंसर है, यह जो थे, हिंदी साहित परिशत के प्रिथम अध्यक्षे थी अंगले कॉस्चेन क्या पूंचा गया है देखिए सहिंग तो राष्टे संग में हिंदी में भांसन देने वाला प्रिथम ब्यक्ति ये कॉस्चेन का यी बात पूंचे जा चुका है तो सहिंगते राष्टे संग में हिंदी में भांसन देने वाली प्रिथम ब्यक्ति थे अटल व्यार इवाज पिये थे, कब दिये थे इनों इवाशन, 1977 में, 1977, अंगले कॉश्चन क्या पूच्छा है, हिंदी भासा का प्रतम ब्याग्ज्ञान की तिहास है, तो आपका राइट आंसर है, यहाँ पर हिंदी भासा का इतिहास, 1933, जो धीरेंदर बर्मा, आपका पहला स्वतंत्र मॉलिक निवन्दे है, तो कौनसा है यह आपके लिए बताना है, तो कॉश्चन नूमर 75 है, और 75 का राइट आंसर है आपका राजा भोज का सपना, हिंदी का पहला स्वतंत्र मॉलिक निवन्दे, राजा भोज का सपना, और इसके जो लेकक, राजा से प्र प्रिथम रचिना है तो बिरिज भासा गद्धी की प्रिथम रचिना है कौन सी है सिंगारस मंडन गूसाई बिठलनाथ की है किसकी गूसाई बिठलनाथ की सिंगारस मंडन अंगले कौशेन है आदुने खाली बोली हिन्दी गद्ल का जनख है तका गौशेन है कोशेन नमबर महत्वपुन कॉस्चन है कि फ्लेस ब्यक्पतिती आधारित प्रतम रचिना जो है उसने कहा था आपका राइट आंसर उसने कहा था हिंदी आलूचिना की प्रवर्ट तक कौन है इक कॉस्चन महत्वपुन पूचे गया है हिंदी आलूचिना की प्रतम जो हिंदी आलूचिना क कम्प्लीट हुए हिंदी साहते गई तो क्यांसा लगाए वीडियो कमेंट में आपके लिए बताने हैं अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें पहला आइकन दबाएं और पर क्लिक करें ताकि और वीडियो की जानकारी आप कहां तक पहुंचे ज्यादा है ज्यादा वीडियो को सेयर करना है और वीडियो को लाइक करना न भूलें तो आज की वीडियो में बस इतना है इस अभी के लिए बहुत बहुत दन्यवाद जै हिंद